हेलो साथियों, नॉलेज ऑफ साइंस में आप सबका स्वागत है। नॉलेज ऑफ साइंस में आज हम जिस लेक्चर की बात करेंगे वो है wilt of chickpea या चने का उकठा रोग। इसमें हम बात करेंगे Introduction की, Symptoms की, Etiology की और disease cycle की, इन सभी के बारे में चर्चा करेंगे। क्रॉप का नेम है चना। चना को इंग्लिश में कहते हैं Chickpea. Chickpea का बोटेनिकल नेम है Cicer arietinum. जो डिजीज है वो है विल्ट, यानी wilt of chickpea या चने का उकठा रोग। इसका काजल ऑर्गेनिज्म है Fusarium oxysporum forme species ciceri, यानी Fusarium oxysporum f s p ciceri है। India में ये सबसे पहले Bihar से butler के द्वारा रिपोर्ट किया गया था, यानी Chickpea का जो विल्ट है वो Bihar में सबसे पहले butler ने रिपोर्ट किया। इसके सिम्टम की बात करें तो पूरा seedling तीन से पाँच हफ्ते में ज़मीन पे गिर जाता है, सूख कर ज़मीन पे गिर जाएगा, इस प्रकार से जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो। जब seedling को उखाड़ोगे तो collar region के ऊपर और collar region के नीचे आपको श्रिंकिंग देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर ये जो रीजन है, इस रीजन को बोलते हैं collar region. इसके ऊपर झुर्रियाँ दिखाई देंगी और इसके नीचे जड़ में, जड़ में भी झुर्रियाँ दिखाई देंगी आपको। जब हम चने के जो तना है, तने को स्प्लिट करेंगे, यानी ऊर्ध्वाधर सीधा सीधा फाड़ेंगे, तो फाड़ने पे आपको काले रंग के जाइलम दिखाई देंगे आराम से टिश्यू में, जो कि आप देख सकते हो। जो adult plant है उसमें दिक्कत क्या होती है, उसका foliage पूरा ज़मीन पे गिर जाता है सूख कर और धीरे-धीरे पीला होके बिल्कुल सूख जाता है, जैसा कि यहाँ आप देख सकते हो। ये foliage है इसका, ये धीरे-धीरे पीला हो गया और पीला होके ये ज़मीन पे गिर जाएगा। जो सूखा हुआ प्लांट है तो वो आपको धब्बों के रूप में दिखाई देगा, यानी कि खेत में धब्बे। कैसे धब्बे? जैसे कि यहाँ से यहाँ तक ये धब्बा दिखाई दे रहा है, ये इधर ये धब्बा इतना दिखाई दे रहा है, जबकि यहाँ से यहाँ तक देखो हेल्दी प्लांट है, यहाँ से यहाँ तक हेल्दी प्लांट है। तो इस प्रकार के धब्बों के रूप में ये रोग आपको खेत में देखने को मिलेगा, जैसा कि arhar में होता है। Arhar का आप देख सकते हो तो उसमें स्पष्ट रूप से बताया गया है कि किस प्रकार से धब्बों के रूप में ये दिखाई देता है। इसका Mycelium या तो aerial होता है, यानी हवा के संपर्क में होगा, या सबमर्ज्ड होगा, या जो हमारा होस्ट टिश्यू है उसमें लगा हुआ होगा। ये septate होता है और इसका कलर जो है ब्राउन हो सकता है, या greenish वायलेट हो सकता है, या येलोइश पिंक हो सकता है, या वाइट pinkish हो सकता है। इसमें से कोई कलर मतलब कि Mycelium का हो सकता है। ये डिपेंड करता है कि कैसा कलर होगा Mycelium का, वो उसके एज और टेम्परेचर पे, कि Mycelium कितने टेम्परेचर पे है और Mycelium का एज क्या है। ज़्यादा एज हो जाएगा तो ब्राउन से ब्लैक हो जाएगा और शुरुआती में कम टेम्परेचर पे ये वाइट pinkish, येलो pinkish और greenish वायलेट देखने को मिलेगा। Fungus तीन प्रकार की स्ट्रक्चर्स को बनाता है। एक हो गई macroconidia, दूसरा हो गया microconidia और तीसरा हो गया chlamydospore, जैसा कि arhar में देखने को मिलता है। Arhar में भी ये तीन संरचनाएं देखने को मिलती हैं। माइक मैक्रोस्पोर septate होता है और जो शाखाएं हैं शाखाओं पे बनता है conidiophores के, जबकि microconidia जो है वो सिंपल और शॉर्ट conidiophores है उस पे बनेगा, इसमें ब्रांचिंग नहीं होंगी, यानी microconidia जिस conidiophores पे बनेगा उसमें ब्रांचिंग नहीं होती है। ये लेटरली यानी कि साइड में hyphae से निकलते हैं, जैसे कि यहाँ पर मान लो इस प्रकार से साइड में hyphae के ऊपर इस प्रकार से छोटे-छोटे आपको microconidia देखने को मिलेंगे।
Microconidia की अगर शेप की बात करें तो या तो अंडाकार होगा या साइलेंड्रिकल होगा। तो अंडाकार से साइलेंड्रिकल शेप का देखने को मिलेगा। स्ट्रेट टू कर्व, या तो मतलब ये लंबा लंबा होगा या ये कर्वेचर लिए होगा, जैसे लंबा लंबा इस प्रकार से गोल हो गया। और कर्वेचर लिए का मतलब हो गया कुछ इस प्रकार से कि ये कर्व इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा microconidia में। chlamydospore की बात करें तो ये smooth या rough walled होता है। मैं ज़्यादातर जो है rough walled देखा गया है। ये टर्मिनल बन टर्मिनली या फिर intercalary बनते हैं। देखो टर्मिनली क्या वो क्या होता है, अगर इसके ऊपर बना मतलब कि टर्मिनल पोर्शन पे बना तो इसको बोलते हैं टर्मिनली chlamydospore. और अगर इस प्रकार से बीच में बना तो इसको बोलते हैं intercalary chlamydospore. ये या तो सिंगल बनेगा या तो pair में बनेगा, जोड़ों में बनेगा, ये कभी चेन्स में नहीं बनता है। यानी इस प्रकार से अगर ये स्ट्रक्चर्स है तो इस प्रकार से कभी ये chlamydospore आपको चेन्स के रूप में नहीं देखने को मिलेंगे। आगे इसके स्ट्रक्चर्स में देखें, ये जो स्ट्रक्चर्स हैं इसको बोलते हैं microconidia. ये वाली जो स्ट्रक्चर है इसको बोलते हैं macroconidia और ये septate होते हैं। देखो ये सेप्टा है, ये सेप्टा है, एक ये सेप्टा है, तो ये septate macroconidia हो गए। ये जो स्ट्रक्चर्स है ये aerial या सबमर्ज्ड Mycelium है और ये जो है ये intercalary chlamydospore और ये टर्मिनल terminal chlamydospore है। Disease cycle की अगर बात करें तो इसका fungus more than six year survive कर सकता है विदाउट होस्ट प्लांट। यानी अगर चने के फसल हम अपने खेत में ना भी उगाएं तब भी ये छः साल से ज़्यादा तक खेत में survive कर सकता है। इसका जो fungus होता है वो soil borne और seed borne दोनों प्रकार का होता है। यानी ये रोग soil से और seed से दोनों प्रकार से फैल सकता है। Fungus जो है seed और plant debris में chlamydospore के रूप में survive करता है।
लेंटिल, पिजन पी और पी देखा गया है कि ये सिम्टमलेस कैरियर का काम करते हैं। सिम्टमलेस कैरियर क्या हुआ? जैसे हमारा जो चने का पौधा है उसमें इसके लक्षण दिखे, यानी येलोइंग दिखी और ज़मीन पे गिर गया और नीचे से जड़ सूख गई, ये सब दिखे। मगर ये जो लेंटिल, पिजन पी और पी है, इसमें ये Fungus तो रहेगा, Fungus तो अटैक करेगा, मगर ये इसमें Symptom नहीं दिखेंगे जो चने में देखने को हमको मिलते हैं, इसीलिए इसको बोलते हैं सिम्टमलेस कैरियर। प्राइमरी इन्फेक्शन जो है वो chlamydospore या Mycelium के द्वारा होता है और जो सेकेंडरी स्पोर है वो कोनिडिया के द्वारा होता है। इसके Disease cycle की बात करें तो यहाँ पर ये chlamydospore है, ये जर्मिनेट करेगा और जर्मिनेट करने के बाद ये जो रूट्स हैं इनको इन्फेक्ट करेगा। रूट्स को इन्फेक्ट करने के बाद ये कॉलोनाइजेशन करेगा, यानी कॉलोनी बनाएगा, और कॉलोनी बनाने के बाद इस प्रकार से प्लांट को डेड करेगा और डेड करने के बाद ये इसकी जड़ में रहेगा तो ये ज़मीन में plant debris के रूप में पड़ा रहेगा, और अगर इसके जो seed में आया तो ये seed में स्टोरेज के रूप में पड़ा रहेगा और ये फिर क्या chlamydospore के रूप में ज़मीन में पड़ा रहेगा। और ये जो सेकेंडरी इन्फेक्शन होता है तो वो सेकेंडरी इनाकुलम से होता है। वो क्या होता है, एक तो ये macroconidia, दूसरा microconidia. ये macroconidia और microconidia जर्मिनेट करेंगे और जर्मिनेट करने के बाद होस्ट को इन्फेक्ट करेंगे। तो इस प्रकार से सेकेंडरी इन्फेक्शन होता है। तो इस प्रकार से ये इसका Disease cycle चलता है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये बड़ा फोटो किया गया है। ये देखो एक धब्बा है, ये देखो यहाँ पर इतना धब्बा दिखाई दे रहा है, ये धब्बा दिखाई दे रहा है, ये धब्बा दिखाई दे रहा है, जबकि यहाँ पर ये इतना हरा है, ये इतना हरा है, ये इतना हरा है, तो ये पेचेज के रूप में दिखाई देगा और ये क्या पीला होकर ज़मीन पे गिर जाता है। इस प्रकार से इसमें इसका जो Symptom है आपको देखने को मिलेगा। उम्मीद है साथियों आज का लेक्चर आपको समझ में आया होगा।
अगर आपको लेक्चर समझ में आया है और इन्फॉर्मेटिव लग रहा है तो एटलीस्ट कम से कम इसको ऐसे पांच लोगों में शेयर कीजिए जो इस लेक्चर को समझ सकें और इससे इंफॉर्मेशन गैदर कर सकें और अपने एग्ज़ाम में लिख सकें या कहीं कोई एग्ज़ाम क्रैक कर सकें जिसमें ये हेल्पफुल हो सकता है। साथियों, हमें दीजिए इजाज़त। Thank you, thank you very much.